हाय एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे and welcome to my new vlog. Friday morning का टाइम हो रहा था, बेटू को स्कूल छोड़ने के लिए मनीष जा रहे थे और उसके बाद आ गई थी मैं किचन में। किचन में वैसे मेरा सारा काम डन हो चुका था। मेरा मॉर्निंग में ही दाल और राइस मैंने दोनों बना दिए थे। आज तो मेरे को बाद में चपाती भी नहीं सेकनी, बस टिफ़िन फिल करना था। काफ़ी दिन से मनीष बोल रहे थे कि दाल राइस तो तुमने बनाने छोड़ ही दी है, पता नहीं कितना टाइम हो गया मेरे को दाल राइस खाए हुए। तो इसलिए मैंने मॉर्निंग में ही दाल राइस बना दिए थे, क्योंकि मॉर्निंग में जो बनाती हूँ वही लंच में वो खाते हैं। और उसके बाद फिर किचन में आई थी मैं, मैंने अपने लिए डिटॉक्स वाटर बना लिया था ताकि मैं पूरा दिन आज यही कंज्यूम कर सकूँ। और उसके बाद फिर मेरे को था कि सारे बर्तन वगैरह जो बड़े बड़े कुकवेयर्स हैं ना वो भी मैं खाली कर देती हूँ। और जो ये थोड़ी बिग बॉल्स होती हैं ना, इसमें मैंने ट्रांसफ़र कर दी थी दाल और राइस अभी थोड़े से इसमें पड़े हुए थे, क्योंकि मैं थोड़ा सा इस टाइम नहीं खाती हूँ। मैंने अपने लिए बनाए तो थे बट इस टाइम मैं नहीं खाती, सुबह सुबह तो बिल्कुल भी नहीं खा सकती, तो इसलिए उसमें अभी राइस पड़े हुए थे। और उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे मनीष के लिए टी रख दी थी बनने के लिए, क्योंकि उनका स्कूल से आने का टाइम हो गया था। अंदर घुसते ही उनको टी चाहिए होती है। बड़ी मुश्किल से पहले वो बेटू को छोड़ करके आते हैं। अगर पहले टी पीने के लिए बैठ जाएंगे ना तो उनको उठना जल्दी पड़ेगा, तो नींद की वजह से वो आ कर के पीते हैं, वरना ऐसा पॉसिबल नहीं था कि पहले वो बेड से उठें और कुछ काम करें तब जा कर के वो टी पिएँ। बट बेटू को स्कूल छोड़ना होता है इसलिए तो जाना पड़ता है। और इसी को रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बोलते हैं <laughs> जो आफ्टर मैरिज आती हैं। और उसके बाद फिर मैंने मनीष को टी दे दी थी और अपने लिए डिटॉक्स वाटर लेकर के भी मैं अंदर आ गई थी, क्योंकि सिप सिप करके मेरे को पीना था। साथ के साथ बना करके भी हम पी सकते हैं। मतलब हो गए थे टेन ट्वेंटी मिनट्स बनाए हुए मेरे को, तो मैंने रख दिया था। इतनी देर में सोख हो जाती हैं थोड़ी बहुत चीज़ें, और वैसे भी पूरा दिन ही उसमें सोक्ड रहनी होती हैं चीज़ें, तो मैं स्टार्ट कर देती हूँ साथ के साथ पीना। वैसे भी जो डिटॉक्स वाटर होता है ना, उसको ज़्यादा देर, मतलब जो भी चीज़ें हम उसके अंदर डालते हैं वो ज़्यादा लॉन्ग टाइम के लिए नहीं रखनी चाहिए, वरना वो डिटॉक्स वाटर की जगह फंगस वाला वाटर बन जाता है। तो इसलिए बेटर होता है कि इसको साथ के साथ जल्दी कंज्यूम कर दो। मतलब बहुत ज़्यादा देर का वो नहीं होना चाहिए कि मॉर्निंग में बना और रात तक दस बारह घंटे से आपका डिटॉक्स वाटर चल रहा है, तो वो पानी ना ख़राब हो जाता है, उसमें स्मेल भी आने लगती है। तो मनीष यहाँ पे अपनी चाय इंजॉय कर रहे थे और थोड़ी हमारी यहाँ पे गपशप चल रही थी, और मैंने अपना डिटॉक्स वाटर सिप सिप करके पीना स्टार्ट कर दिया था। और उसके बाद मैं आ गई थी बालकनी में। बालकनी में आई थी मैं थोड़ा सा स्प्रे करने के लिए, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है, प्लांट्स भी ना थोड़े से ड्राई होने लगते हैं, सॉइल ही ना इनकी काफ़ी ड्राई हो रही थी। मैंने कहा चलो इनके जो लीव्स हैं उनको भी क्लीन कर देती हूँ। स्प्रे बॉटल से स्प्रे लेकर के आई थी, मैंने कहा लीव्स अच्छे से क्लीन हो जाएंगी। थोड़ा सा पानी डालने से ना लीव्स अच्छे से क्लीन हो नहीं पाती हैं, उसके ऊपर थोड़ी बहुत डस्ट रह जाती है। बट सब मेरी जो स्प्रे बॉटल थी वो ख़राब हो गई थी, I think उसमें स्प्रे कुछ हो ही नहीं रहा था।
तो फिर मैंने बॉटल को खोल करके उसका पानी निकाल करके इसमें डाल दिया था। वैसे बहुत ज़्यादा गंदे दिख नहीं रहे हैं इसमें, बट साथ के साथ क्लीन रखो ना तो फिर रहते हैं क्लीन, नहीं तो फिर वो पूरा अंदर अंदर से ना सारे गंदे हो जाते हैं, डस्टी डस्टी से हो जाते हैं। और कितने ग्रीनरी सी लग रही है ना, मतलब कैमरे में एकदम आईज़ को सुकून सा मिल रहा है देख करके। और एलोवेरा के अंदर काफ़ी सारे छोटे छोटे पब्स आ रहे थे, पीछे की साइड आते नहीं है वैसे, कोई भी प्लांट इतना मेरा ग्रो करता नहीं है, बट ये मनी प्लांट है जो <laughs> काफ़ी टाइम से सर्वाइव कर रहा है पीछे। और एलोवेरा भी बहुत ज़्यादा चलता नहीं है पीछे, पप्स वगैरह नहीं आते, जितनी ग्रोथ होती है उतनी ही रहती है, बाकी विंटर्स में वो भी ख़राब होने लगते हैं। और उसके बाद फिर मैं अपना क्लीनिंग पे लग गई थी। मनीष यहाँ पे ऑफिस चले गए थे और मैंने अपना क्लीनिंग का काम स्टार्ट कर दिया था, क्योंकि वैसे भी मेरे को बहुत कम टाइम मिलता है, मेरे को बेटू को लेने के लिए जाना होता है ना, तो मतलब ये जो बीच का टाइम होता है ना, इतनी देर में मनीष जाते हैं और बहुत थोड़ा टाइम होता है, मेरे को फटाफट चीज़ें निपटानी होती है। और हर दिन कुछ ना कुछ मेरे को क्लीनिंग में एक स्पेशल पार्ट ऐड करना होता है जो कि थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम लगता है। जैसे किसी दिन कोई एक स्पेशल कॉर्नर होता है जो थोड़ा सा क्लीनिंग के अलावा वो चीज़ ऐड हो जाती है। आज मैं डोर्स वगैरह को अच्छे से क्लीन कर रही थी। डोर की जो नेट है ना, ये थोड़ी सी ज़्यादा गंदी हो जाती है, क्योंकि मेन रोड से मतलब बाहर का जो गेट है वहाँ से सारी डस्ट वगैरह आती है, जो भी गाड़ियाँ वाड़ियाँ चलती हैं तो डस्ट वस्ट आती है, तो बाहर की जो नेट है ना वो जल्दी गंदी हो जाती है। और नीचे जो ये आप देख रहे होगे, ये नीचे ना छोटा सा नेट पे होल हुआ हुआ है, इसके अंदर मैंने जुगाड़ करा हुआ है, जो पॉली होती है ना उसको गोल गोल करके अंदर डाला हुआ है, वरना रैट वगैरह या मतलब मच्छर भी आ सकते हैं अंदर, इसलिए मैंने उसके अंदर डाला हुआ है। और कोई आ गया था ऊपर, प्लांट्स के लिए जा रहा था कोई, तो इसलिए मैं दो मिनट के लिए रुक गई थी। मतलब प्लांट वाले भैया ही थे ऊपर, प्लांट वगैरह लगाने के लिए जा रहे होंगे। तो अच्छे से सारी जो भी इसके डिज़ाइन वगैरह थे उसमें भी अच्छे से इससे डस्टर से मैंने क्लीन कर दिया था। और डोर पे ना दो दिवाली हमने इस फ्लैट में निकाल दी है। पहले वाली दिवाली का जो हैप्पी दिवाली है वो बाहर लगा हुआ है और सेकंड वाली का मैंने अंदर वाले डोर पे लगाया था। तो वो भी थोड़ा सा अभी अनपेस्ट, मतलब थोड़ा उसकी पेस्टिंग जो है ना वो डबल टेप से पेस्ट करा हुआ है, वो अब थोड़ी सी वीक होने लगी है, तो मैं उसको दोबारा से पेस्ट कर देती हूँ उसी को ही दबा करके। अभी न्यू मैंने कोई डबल टेप वगैरह नहीं लगाई है। मैंने कहा अब जब थर्ड दिवाली आ जाएगी ना इस फ्लैट में, बस आने ही वाली है, और तो तब जा कर के मैं उसको चेंज कर दूँगी। मतलब ढीठ बनी हुई हूँ मैं भी। <laughs> और उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे सोफ़ा वगैरह भी झाड़ दिया था, बहुत डीपली नहीं झाड़ा था, हाथ में था ना डस्टर तो वो बस हाथ चलता ही चला जाता है क्लीनिंग में, तो हल्का फुल्का झाड़ दिया था क्योंकि अभी मेरे को झाड़ू लगानी थी, तो इसलिए हल्का फुल्का झाड़ा और आगे चली गई। उसके बाद मैं बेडरूम में बास्केट रखी हुई थी, उसमें बनाना थे। थोड़ा रात के टाइम ना फ्रूट्स वगैरह जैसे बनाना है वो फ्रिज में नहीं रखते, तो मैं बास्केट ना टेबल पे आकर के रख देती हूँ ताकि थोड़ा सा ना हवा लगे उसमें, वेंटिलेशन रहे। किचन में ना बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं, गर्मी इतनी ज़्यादा है कि थोड़े से रॉ भी लेती हूँ मैं, ग्रीन ग्रीन से होते हैं जब लेती हूँ और नेक्स्ट डे ही वो थोड़े से मतलब बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होने लगते हैं, तो फिर वो अच्छे नहीं लगते खाने में। इसलिए रात के टाइम ना मैं बास्केट में डाल करके बाहर ले आती हूँ, टेबल पे रख देती हूँ या फिर उधर साइड में रख देती हूँ जहाँ रखे हुए थे। और उसके बाद फिर यहाँ पे आ गई थी मैं झाड़ू लगाने के लिए। और इसके पीछे काफ़ी पता नहीं कैसे कुछ लगा हुआ था, अच्छे से मैंने उसको क्लीन करा, थोड़े जाले जाले से हो रहे थे और ये पता नहीं पॉली कहाँ से लटक रही थी। मैंने आज देखा शायद शिफ्टिंग ही लगी हुई है, इतने टाइम से मेरे आंखों के सामने थी और मैंने कभी ध्यान ही नहीं दिया, या हो सकता है वो किसी चीज़ से अटकी हो क्योंकि कभी तो मैंने ध्यान नहीं दिया और ऐसा पॉसिबल नहीं है क्योंकि मैं इतनी डीप क्लीनिंग करती रहती हूँ। तो पता नहीं कैसे उसमें टेप थी वो या क्या लगा हुआ था, उसको भी मैंने हटा दिया था और ड्रेसिंग को थोड़ा आगे की साइड सरका के उसके नीचे से सारी डस्ट वगैरह निकाल दी थी। बाहर की साइड ओपन है ना, तो जैसे कभी थोड़ी सी भी हवा चलती है तो सारे बेड के नीचे आती है डस्ट और जो भी नीचे के एरियाज़ होते हैं ना वहाँ पे डस्ट चली जाती है। तो कुछ कुछ दिन में इनको हटा करके मैं इसके नीचे से डस्ट वगैरह निकालती रहती हूँ, वरना नीचे धूल जाले पता नहीं क्या क्या बन जाते हैं। और उसके बाद फिर यहाँ पे आकर के मैंने सारा जो भी डस्ट वगैरह थी वो मैंने यहीं पे क्लीन कर ली थी, वहाँ तक से यहाँ लेकर के आती हूँ क्योंकि आप में से ही किसी ने मेरे को बताया था कि दी मंदिर के बाद मतलब पूजा होने के बाद मंदिर के पास ना झाड़ू नहीं लगाते, आप क्लॉथ से आगे कर दिया करो। तो इसलिए मैं तब से ही फिर वहीं पे जा कर के सारी डस्ट वगैरह जो होती है वो कलेक्ट कर लेती हूँ और उसके बाद मंदिर से थोड़ा सा ऐसे क्लॉथ से आगे करके फिर उसके आगे से दोबारा से मैं झाड़ू ले लेती हूँ, क्योंकि इतना बड़ा एरिया पॉसिबल नहीं है कि मैं क्लॉथ से क्लीन करूँ और करूँगी भी तो वो अच्छे से हो नहीं पाएगा। और मनीष के जान, मनीष पूजा करे बिना घर से निकलते नहीं हैं, मतलब उनका है कि संडे हो या मंडे वो जब तक पूजा नहीं करेंगे ना तब तक वो मतलब खाना नहीं खाते हैं। तो उनका रूटीन में है वो खाना वो खाना कह रही हूँ, पूजा ज़रूर करते हैं। और उसके बाद उनके जाने के बाद ही क्लीनिंग होती है, तो फिर ऑप्शन नहीं है, मतलब दोनों चीज़ें ना मैच नहीं हो पाती। उसके बाद सारी क्लीनिंग वगैरह मैंने निपटा दी थी, दोपहर का टाइम हो गया था और इतनी तेज़ धूप हो गई थी, नहा करके मैं आती हूँ और इतनी कड़कती भड़कती धूप में जाने का मेरा बिल्कुल मन नहीं करता, बट बेटू को लेने तो जाना ही होता है। तो बेटू को लेने के लिए गई थी और आ गई थी। आते हुए रिक्शा ले लेती हूँ, जाते हुए मैं वॉकिंग डिस्टेंस पे ही है, मतलब वैसे तो टेन मिनट्स लगते हैं जाने में, लेकिन इतनी तेज़ धूप में ना दस मिनट जो मैं जाती हूँ ना मेरी हालत ऐसी खस्ता हो जाती है कि घर आ कर के ना मेरे को कोई मतलब ठंडा ठंडा कुछ खाने को दे दे, वो भी हाथ में ला करके मेरी हिम्मत नहीं होती खुद से करने की। तो मैं पाँच सात मिनट बैठती हूँ, थोड़ा पानी वानी पीती हूँ, क्योंकि धूप से आकर के डायरेक्ट पानी पीने से भी सर्द गर्म हो जाता है। तो थोड़ा सा पसीना वसीना फ़ैन चला करके बैठती हूँ, थोड़ा रिलैक्स होती हूँ। उसके बाद पहले तो मेरा सबसे फर्स्ट काम होता है बेटू के, जैसे मैंने बताया बार बार कि ऑलवेज़ टेस्ट और टेस्ट ही और टेस्ट ही चलते रहते हैं, यूटी वगैरह उसके ऑलवेज़ चलते रहते हैं। तो आते ही सबसे पहले और मेरे को ऐसा लगता है कि हाय मेरा रिज़ल्ट आना है। <laughs> तो डेली उसकी मैं नोटबुक चेक करती हूँ कि कितने मार्क्स आए हैं और ऑलवेज़ इसके टेन में से टेन आते हैं या फिर नाइन पॉइंट फाइव आते हैं या फिर नाइन आते हैं। इससे नीचे बहुत ही रेयरली कभी हुआ होगा कि वो एट पे गई होगी, अदरवाइज़ नाइन और टेन के बीच में ही उसके मार्क्स आते हैं। तो इंग्लिश में तो उसके टेन में से टेन आए थे और ईवीएस में उसके नाइन पॉइंट फाइव आए थे। वो भी उसने सैंड की स्पेलिंग में ना सैंड्स लिख दिया था, एस लगा दिया था, तो मैम ने एस हटाने का ना हाफ मार्क कट कर दिया। तो मेरे को बहुत खुशी लग, खुशी मिलती है कि हम कोई भी काम करते हैं उसकी, उसका हमें मतलब किसी भी चीज़ में हम एफर्ट्स करते हैं तो उसका रिज़ल्ट आता है ना, तो एक नया मोटिवेशन मिलता है, न्यू पावर मिलती है हमें वो काम करने के लिए। जैसे हम व्लॉग्स बनाते हैं, आप लोग लाइक करते हो, अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हो, कुछ मतलब पॉजिटिविटी सी मिलती है बहुत कि हाँ थोड़ा मोटिवेशन आता है कि नहीं अब हमें थोड़ा उससे और बेटर करके दिखाना है। तो सेम चीज़ होती है, इसके मार्क्स आते हैं ना और अच्छे मार्क्स आते हैं तो मैं इसको और अच्छे से नेक्स्ट डे पढ़ाती हूँ और ब्लॉग भी मैं फिर मतलब ट्राई करती हूँ कि बेस्ट से बेस्ट कर पाऊँ। बट थोड़ा सा रूटीन गड़ कभी ना गड़बड़ाता रहता है तो बहुत सारी छुट्टियाँ भी हो जाती हैं क्योंकि बहुत हौच पौच सी हो जाती है कभी कभी। मेन vlog तो बन जाता है क्योंकि डेली डेली जो काम चलता रहता है वो बस रिकॉर्ड करना होता है। मेन होता है कि काफ़ी लॉन्ग रिकॉर्डिंग होती है, एक डेढ़ घंटे की रिकॉर्डिंग हो जाती है, उसको कट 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 मार के दस से बारह मिनट पंद्रह मिनट तक लाना, और उससे भी बड़ा टास्क होता है वॉइस ओवर करना <laughs> और वो भी बिल्कुल फ़ैन वैन ऑफ़ करके बैठना। मतलब अभी अगर ये vlog सेवनटीन मिनट का है तो मेरे को सेवनटीन मिनट फ़ैन ऑफ़ करके इसका मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ और मेरी हालत इतनी ख़राब हो रखी है, मैं बिल्कुल तरम तर हो गई हूँ पानी वो स्वेटिंग से। तो ये सबसे बड़ा टास्क होता है। तो समटाइम्स मेरे को ऐसा होता है इतनी गर्मी में वॉइस ओवर करके कि मुझे पता नहीं होता मैं क्या बोल रही हूँ, तो थोड़ा सा इस वजह से बहुत डिले डिले हो जाता है। और उसके बाद क्लिप काफ़ी पीछे चली गई। बेटू के साथ मैंने थोड़ा सा ऐसे ही इंजॉय करा पाँच सात मिनट बैठ करके, और उसके बाद बेटू को, बेटू के लिए, सबके लिए मैं यहाँ पे बनाना शेक बना रही थी। अंदर आती हूँ तो बेटू भी मेरे साथ किचन में आ जाती है। मैं बोलती हूँ बेबी आपको गर्मी लगेगी, स्वेटिंग होगी, आप बाहर चले जाओ। तो मैं, मैं बोलूँगी ना मुझे गर्मी लगेगी तो फ़ैन की मतलब एक नोटबुक लेकर आएगी, मेरे पे हवा करेगी, तो बोलेगी जब तक आप अंदर रहोगे मैं भी अंदर रहूँगी, आपको भी तो गर्मी लगती है ना, तो मैं भी आपके साथ रहूँगी। मैंने <laughs> फिर मैं मतलब प्यार आता है बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ही अच्छी लगती है मेरे को मेरी बेटी। सबको ही अपना बच्चा बहुत अच्छा लगता होगा और सबके लिए बहुत स्पेशल होता होगा, बट मैं थोड़ा सा वर्ड्स में एक्सप्लेन नहीं कर पाती। <laughs> और ये देखो इसकी मस्ती जा रही है। और बस बनाना शेक की मैंने यहाँ पे प्रिपरेशन कर ली थी। जो ये बादाम वगैरह वो थोड़े से ख़त्म हो गए तो मैंने न्यू पैकेट ओपन कर दिया था, वही जो फ्रिज में रखा हुआ था ना, तो मैंने उसी के अंदर ही फाड़ करके डाल दिया था, क्योंकि डेली डेली सोक करने होते हैं तो सारी चीज़ें एक साथ हो जाती हैं ना, तो बेटर रहता है। बट हुआ क्या था, ऊपर से तो मैंने सारे बादाम डाल दिए थे, जो नीचे रेजन्स वगैरह थी ना वो नीचे दब गई थी।
और उसके बाद बस मैंने ब्लेंड कर दिया था सारी चीज़ों को और यहाँ पे हमारा ठंडा ठंडा बनाना शेक बन के रेडी हो गया था। ऊपर से ना थोड़े से ऐसे ये काजू वगैरह मैं थोड़े से ऐसे ब्रेक करके डाल देती हूँ तो उससे काफ़ी अच्छा टेस्ट लगता है, मतलब अच्छे लगते हैं बीच में डले हुए। और उसके बाद थोड़ा सा हर्शी सिरप से मैं हर्ट बनाना चाह रही थी और हर्ट की ना टेल बन गई तो <laughs> बेटू बोलती है मम्मा ये आपने हर्ट बनाया या टेल, हर्ट में टेल भी आने लग गई क्या अब? तो थोड़ी सी कॉमेडी करी, बाकी खा लिया था। बच्चे को ना कुछ डिफरेंट करके दो ना तभी वो खाते हैं। और उसके बाद मतलब यही हर्शी से जो डिज़ाइन बना देती हूँ ना वही उसके लिए डिफरेंट हो जाता है। और उसके बाद यहाँ पे मैंने चने बॉईल करने के लिए रख दिए थे, मतलब चने मेरे बन चुके थे, फ्राई व्राई मैं सब कर चुकी थी, वही चेक कर रही थी कि उसमें स्टीम वगैरह तो नहीं बची हुई ना। गर्मी लग रही थी बहुत ज़्यादा तो मैंने रिकॉर्ड नहीं करा क्योंकि मैं मॉर्निंग में भी मैंने मॉर्निंग किचन में मतलब नहीं रिकॉर्ड करा, पता नहीं क्यों मैं भूल गई I think record करना, क्योंकि नॉर्मली मॉर्निंग में ही मेरी कुकिंग होती है ना तो वही मैं रिकॉर्ड करती हूँ, तो मुझे लगा होगा कि मैंने मॉर्निंग में कुकिंग रिकॉर्ड करी है तो इसलिए मैं भूल गई। बस चपातियाँ सेक रही थी यहाँ पे फटाफट, रात को ज़्यादा चपातियाँ वगैरह बनती नहीं है हमारी क्योंकि मतलब रात को खाना इतना ज़्यादा कोई खाता नहीं है। तो फटाफट से यहाँ पे मैंने गर्मा गर्म चपातियाँ सेक दी थी और मनीष भी आ गए थे, उनके लिए मैंने खाना लगा दिया था क्योंकि मेरा ना मतलब डेली नहीं होता, मेरे को कभी कभार कुछ स्पेशल हो टेस्टी सा यम्मी सा तभी खाती हूँ, अदरवाइज़ मैं रात को रेयरली खाना वाना खाती हूँ। ये चपाती थी, साथ में सैलेड था और वाइट चने मैंने बनाए थे। वैसे तो मेरे को वाइट चने बहुत ही ज़्यादा कम पसंद है, मतलब अच्छे नहीं लगते मेरे को। ब्लैक चने फिर भी पसंद है बट वाइट नहीं पसंद। वही ऑपोजिट है हमारा, मुझे वाइट नहीं पसंद तो मनीष को पसंद है। अब मेरी बेटी भी आ गई है, उसको भी वाइट पसंद है, वो दोनों खा लेती है बट वाइट से जब मैंने उसको इंट्रोड्यूस कराया ना उसको अच्छे लगे थे, तो वाइट अभी मुझे लगता है कि ब्लैक से ज़्यादा उसको वाइट पसंद आए हैं। और उसके बाद खाना वाना खाने के बाद जो किचन समेटना होता है ये बहुत बड़ा टास्क होता है क्योंकि गर्मी में वैसे ही एग्जॉस्ट हो गए होते हैं हम। और उसके बाद जो इतने सारे बर्तन वगैरह फैले हुए होते हैं ना, इनको क्लीन करना होता है। तो काफ़ी सारी जो शाम के बर्तन थे वो सारे मैंने, मतलब जो मॉर्निंग के थे वो तो क्लीन हो गए थे, आफ्टरनून में इतने ज़्यादा होते नहीं हैं, हमारी एक थाली ही होती है। नाइट में थोड़े से बर्तन वगैरह ज़्यादा हो जाते हैं, जैसे इवनिंग में भी कोई शेक वेक बन जाता है उसके ग्लासेस हो जाते हैं। और उसके बाद डेली तो नहीं होती, बॉटल्स मैं एक एक दिन छोड़ के वॉश कर देती हूँ क्योंकि बॉटल्स को वॉश करना बहुत ज़रूरी होता है, वरना उसमें ना थोड़ी मेरे को स्मेल की प्रॉब्लम होने लगती है, तो फिर पानी वानी ना पिया नहीं जाता, तो मैं बॉटल्स को एक एक दिन छोड़ के वॉश कर देती हूँ, या फिर आज ये वाली करी है तो कल वो वाली कर देती हूँ। मैक्सिमम ऐसा होता है कि मैं दोनों को साथ में कर देती हूँ क्योंकि जब ब्रश उठाती हूँ ना तो दोनों साथ में हो जाती हैं। बेटू की वाटर बॉटल हो जाती है, उसको तो मैं डेली क्लीन करती हूँ क्योंकि बच्चे होते हैं ना तो उसकी वाटर बॉटल मैं डेली क्लीन कर देती हूँ। टिफ़िन्स हो जाते हैं, मनीष का टिफ़िन हो जाता है, बेटू का टिफ़िन हो जाता है, तो काफ़ी सारे बर्तन रात को एक्स्ट्रा हो जाते हैं, जैसे कुकटॉप वगैरह हो जाता है, उसके स्टैंड्स वगैरह हो जाते हैं, तो रात को पूरी ये बड़ी वाली बास्केट भर के बर्तन हो जाते हैं।
उसके बाद आज मेरे को कुकटॉप को भी अच्छे से विम जेल से क्लीन करना था, तो मैंने इस पर अच्छे से स्प्रेड कर दिया था, क्योंकि मतलब कुछ कुछ टाइम में अगर हम नहीं करेंगे ना, वैसे क्लॉथ से हम कितना भी क्लीन कर ले, जब तक हम लिक्विड से या सर्फ से या सोप से जो भी हम यूज़ करते हैं उससे क्लीन ना करो ना, तो ये जो इसके बटन्स होते हैं ना, जो हाँ ये बटन्स ही बोलेंगे इसको, तो इसके अराउंड ना बहुत ग्रीसीनेस हो जाती है। जैसे सोप से भी क्लीन करा मैंने, अगर मैं इसको पानी से थोड़ा सा ना हटाऊँ ना तो मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे ना ग्रीस इकट्ठी होने लगी है। मेरा कुकटॉप बहुत ज़्यादा पुराना है बट स्टिल बिल्कुल नया लगता है, और इसको कभी कभी मैंने मतलब टच भी नहीं करवाया, इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं आई मेरे को अभी तक कि मेरे को इसको ठीक कराना पड़ा हो या कुछ भी। तो चीज़ों को हम थोड़ा सा मेंटेन करके रखते हैं ना तो वो बहुत लॉन्ग स्टे करती हैं। चीज़ों को हम साथ के साथ क्लीन रखते हैं तो वो गंदी नहीं होती। इसमें पानी वगैरह भी मतलब जैसे चीज़ें गिरती हैं तो ये ख़राब जल्दी होता है, इसके बर्नर्स ख़राब होने लग जाते हैं। तो दूध वगैरह या चाय वगैरह कभी ऐसा होता नहीं है कि इसमें मैंने गिराई हो, बहुत रेयरली कभी केस में हुआ होगा कि मेरे से गिरी होगी। बाकी इसको मैं नहीं डेली बेसिस पे ना वीकली वीक में मतलब ऐसा कोई फ़िक्स नहीं है कि वीक में करना ही करना है, चार पाँच दिन में भी मुझे थोड़ा सा गंदा ज़्यादा लगता है तो मैं क्लीन कर देती हूँ। मेनली ना इसमें ना ग्रीसीनेस नहीं होती अगर हम इसको रेगुलर बेसिस पे क्लीन करते हैं, वरना क्लॉथ से भी डेली क्लीन करो तो हो जाता है अच्छे से। बाकी थोड़ा सोप लगा करके ना एक अलग सी शाइन आ जाती है। तो थोड़ा सा पानी से मैंने इसको वॉश कर दिया था, पानी डाल दिया था, पहले सोप लगाया, फिर सोप को एक प्लेन जो नॉर्मल क्लॉथ होता है उससे सोप को हटा दिया था, फिर उसके बाद एक वेट करके क्लॉथ उसको उससे क्लीन कर लिया, उसके बाद एक ग्लास जितना मैंने इसमें पानी डाल दिया था ताकि अच्छे से शाइन ऐड हो जाए इसके अंदर, वरना वो थोड़ा सा ना मतलब रहता है ब्लर ब्लर सा, मतलब थोड़ी सी अच्छे से मिरर वाली फिनिश नहीं आती है जब तक इसमें मैं पानी ऐड नहीं करती हूँ, मुझे ऐसा लगता है। और बस उसके बाद किचन मेरा मतलब सिमट चुका था, मेरा लास्ट काम था ये नट्स वगैरह सोक करके रखना, और उसके बाद मेरी किचन को हो जाती है बाय बाय। उसके बाद मेरा कोई काम नहीं होता किचन में। देखो कितने अच्छे से किचन मतलब जो कुक टॉप है अच्छे से क्लीन हो गया है। और बस आज का vlog मैं यहीं पे एंड करती हूँ। I hope आपको ये vlog अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये vlog अच्छा लगे तो इसे like share and subscribe ज़रूर करना। मिलेंगे एक न्यू वीडियो में, till then take care friends, bye bye.